नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Music tutorials. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा उन सभी तमाम दोस्तों का जिन्होंने हमारे चैनल को लाइक किया, शेयर किया और अच्छे अच्छे कमेंट्स किए। दोस्तों आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है वेस्टर्न नोट्स की और इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के स्वरों की। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और जाते जाते दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाली हमारी सारी वीडियोस आप तक पहुंच पाए। धन्यवाद।
दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और इससे अगला पार्ट जो होगा वो भी ज़रूर देखें ताकि आपको पूरा का पूरा वेस्टर्न और इंडियन नोट्स जो है बिल्कुल समझ आ जाएं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं संगीत में कुल 12 स्वर होते हैं, जिनमें से 7 शुद्ध होते हैं, 4 कोमल होते हैं और 1 तीव्र होता है। 7 शुद्ध कौन से होते हैं आप जानते हैं, मैं बता देता हूँ। सारे गामा पाधानी, 4 कोमल रे गा धानी और 1 तीव्र जिसको हम मा तीव्र बोलते हैं। दोस्तों गिटार और पियानो के ऊपर वेस्टर्न नोट्स ही बजाए जाते हैं। स्वर एक ही होते हैं, बस उनका नाम चेंज हो जाता है। उनको हम इंग्लिश में लिखते हैं, वेस्टर्न में लिखते हैं और इंडियन क्लासिकल में उसको हम सारे गामा नोटेशन के हिसाब से बोलते हैं। इंडियन क्लासिकल में शुद्ध स्वर, कोमल स्वर और तीव्र स्वर होते हैं। बात करें वेस्टर्न नोट्स की तो उसमें शुद्ध स्वर को नेचुरल नोट्स बोला जाता है, कोमल स्वरों को फ्लैट बोला जाता है और तीव्र को शार्प बोला जाता है। जब भी आपने देखा होगा कि कोई गिटार बजा रहा है या पियानो बजा रहा है, शार्प टोन की बात ही ज़्यादा होती है, फ्लैट की बात बहुत कम होती है। बात दोनों की एक ही है, आपको आगे चल के समझ आ जाएगा, लेकिन फ्लैट और शार्प एक ही है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हमारे पास सी और डी है। अब सी से अगले वाला जो नोट होगा उसको हम सी शार्प बोलेंगे, लेकिन वो डी से पिछले वाला है तो इसको हम उसको डी फ्लैट भी बोलेंगे। आप देख रहे हैं मैंने लिखा है सा के बाद रे आता है, तो सा के और रे के, सा और रे के बीच में रे कोमल है, उसको हम अगर वेस्टर्न में देखें सी और डी के बीच जो नोट है उसको हम सी शार्प भी बोल सकते हैं, उसको हम डी फ्लैट भी बोल सकते हैं। लेकिन गिटार और पियानो में मोस्टली सी शार्प ही बोला जाता है, डी फ्लैट बहुत कम बोलते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं 7 शुद्ध जो स्वर होते हैं हमारे सारे गामा पाधानी, इनको वेस्टर्न में C D E F G A B बोला जाता है। और इसी तरह हमारे जो कोमल स्वर होते हैं, रे कोमल को सी शार्प, गा कोमल को डी शार्प, धा कोमल को जी शार्प और नी कोमल को ए शार्प बोला जाता है। और एक स्वर हमारा जो माँ तीव्र रह गया उसको हम बोलते हैं एफ शार्प। मैं आपको एक एक करके समझा देता हूँ। सबसे पहले चलते हैं हमारे शुद्ध स्वर। आप देख रहे हैं कि सा जो हमारा है नेचुरल नोट है उसको हम बोलते हैं सी, रे कोमल उसके बाद आता है सेकंड स्वर, उसको बोलते हैं सी शार्प, रे को बोलते हैं हम डी नेचुरल या डी बोल सकते हैं, गा को बोलते हैं डी शार्प, गा कोमल को हम बोलेंगे डी शार्प, गा शुद्ध को ई, मा शुद्ध को एफ, मा तीव्र को एफ शार्प, पा को जी, धा कोमल को जी शार्प, धा शुद्ध को ए, नी कोमल को ए शार्प और शुद्ध नी को बी। दोस्तों, आपने देखा कैसे इंडियन क्लासिकल के स्वरों को और वेस्टर्न नोट्स को कैसे एक साथ लिखते हैं और कैसे इनको बोलते हैं। अभी तक वेस्टर्न में हमने बात की है नेचुरल की और शार्प की। अब हम बात करने जा रहे हैं फ्लैट नोट की। दोस्तों, बात करते हैं वेस्टर्न नोट्स में शार्प और फ्लैट दोनों की। आप देख रहे हैं कैसे हम सी नेचुरल जो है उसके बाद जो नोट आता है उसको हम सी शार्प भी बोलते हैं और डी फ्लैट भी बोलते हैं। ये पहले ही मैंने बात बताई है आपको कि जो अगला नोट होता है उसको हम सी शार्प भी बोल सकते हैं और क्योंकि वो डी से पिछला है तो इसको हम डी फ्लैट भी बोल सकते हैं। इसी तरह डी से अगला नोट डी शार्प और क्योंकि वो ई से पिछला है तो ई फ्लैट। एफ के बाद जो नोट आता है उसको हम एफ शार्प बोलेंगे, क्योंकि वो जी से पहले है इसलिए हम उसको जी फ्लैट बोलेंगे। इसी तरह जी से अगला नोट है उसको हम जी शार्प बोलेंगे, क्योंकि वो ए से पहला है तो उसको हम ए फ्लैट बोलेंगे। ए से अगले नोट को ए शार्प बोलेंगे, क्योंकि वो बी से पिछला है तो उसको बी फ्लैट बोलेंगे। तो दोस्तों, ये था शार्प और फ्लैट और नेचुरल का कॉम्बिनेशन। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वेस्टर्न और इंडियन का कॉम्बिनेशन आज समझ आ गया है। अगली वीडियो में हम बजा के देखेंगे कि इनको कैसे बजाया जाता है कॉम्बिनेशन में। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर करें। शुक्रिया।